हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari channel पे। मैं श्रेयांस कोठारी लेके आया हूं दोस्तों स्पेशली आप सभी के लिए objective general English by SP Bakshi का कंप्लीट सॉल्यूशन। दोस्तों एक एक चैप्टर को बहुत आराम से हम लोग देख रहे हैं और आराम से सॉल्व कर रहे हैं। मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं आर्टिकल की थ्योरी वाला पार्ट, जिसमें रूल नंबर सेकंड हम लोग ने स्टार्ट किया था पिछले वाले वीडियो में, और अब उससे आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों। चलिए देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है। यहाँ पे दोस्तों जी वाला पोर्शन बाकी रह गया था पिछले वाले पार्ट के अंदर। Note the position of indefinite article in the following adverbs. In adverbs में ध्यान रखना है, जैसे रादर या वेरी या मच या क्वाइट या सो या टू या टू या सच या, इनमें किस प्रकार से प्रयोग किया जाएगा वो समझना है। It is rather a nuisance, तो हमारा नया नियम बना कि भैया रादर के बाद आपको अ लगाना है। Rather a nuisance, it is rather a good step, मतलब it is बहुत अच्छा स्टेप है। रादर अ, तो रादर अ, रादर अ का प्रयोग किया जाएगा। यहां पे और देखते हैं दोस्तों, यहां पे दे रखा है a very good person, a very good person, तो वेरी गुड से पहले ए आएगा, तो वेरी के बाद ए नहीं आता है, याद कर लेना, वेरी से पहले ए आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक उसी प्रकार से he is a much hated character, बहुत ज्यादा जिसको हेट किया जाता है ऐसा कैरेक्टर है, जिससे द्वेष रखा जाता है ऐसा एक कैरेक्टर, एक चरित्र है, वो कह रहा है ये। सच अ, ये तो आपको अच्छे से याद होगा, वेरी और मच के आगे ए लगा दिया हमने, लेकिन सच के तो बाद में ए लगाएंगे, ये ध्यान रखना। यानी such a nice man that everybody like, इतना बढ़िया आदमी है कि हर कोई उसे पसंद करता है, सच अ नाइस पर्सन, है ना। Quite an interesting guy, quite an interesting story. Quite an interesting story का मतलब है काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, काफी रोचक कहानी है। तो क्वाइट एन, ध्यान से देखेगा, क्वाइट के बाद एन आया, सच के बाद आया, वेरी के पहले अ आया, मच के पहले ए आया। ये सारे पॉइंट्स दोस्तों लिख लेना अपनी कॉपी में, मजा आ जाएगा। She is as intelligent a student as her brother, बहुत ही प्यारा स्ट्रक्चर है ये। इंटेलिजेंट के बाद अ लगाया है, एज एज के बीच में, दो एज के बीच में इंटेलिजेंट के बाद एन नहीं लगाया। She is as an intelligent नहीं, she is as intelligent a student. Structure देखो दोस्तों, वह इंटेलिजेंट एक लड़का, एक स्टूडेंट है, जैसा कि उसका भाई भी है, सेम वैसा के वैसा। She is too weak a student to pass, इतनी वीक स्टूडेंट है, अ स्टूडेंट आया कि वो पास भी नहीं हो सकते। अब मेरी बात को ध्यान समझना, यहां पे अगर यहां पे अ स्टूडेंट नहीं आता तो एक्चुअली अ की जरूरत ही नहीं पड़ती। She is too weak to pass, कुछ लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहां पे एडजेक्टिव के साथ नाउन लगाया तो एडजेक्टिव और नाउन के बीच में ए लगेगा। जैसे यहां भी एडजेक्टिव और नाउन के बीच में ए लगा, एडजेक्टिव और नाउन के बीच में ए लगा। ठीक वैसा दोस्तों सो के साथ है, टू के साथ है, एज के साथ है, यानी एज एज में सो के बाद और टू टू के अंदर आपको ध्यान, so weak a student that she can not pass, so weak a student, adjective और नाउन के बीच में आर्टिकल। तो दोनों दोस्तों आपने देखा इन तीनों में अलग है, इन दोनों में अलग है, सच के बाद क्वाइट के बाद, और इन दोनों में अलग है। तो यही चीजें समझाने के लिए, एक एक बात को समझाने के लिए किताब में बहुत ही प्यारे तरीके से दे रखा है। एग्जाम्पल्स आप देखते जाइए दोस्तों। और एक चीज और बता दूं, मैथ्स के लिए आपको इसी चैनल पे, हमारे चैनल पे दो बहुत प्यारी बुक सॉल्व की जा रही हैं। राकेश यादव क्लास नोट्स बहुत ही प्यारे हैं और राकेश चौधरी सर पढ़ा रहे हैं एकदम बेसिक लेवल से स्टूडेंट से कनेक्ट करते हुए। ठीक साथ में दोस्तों आर एस अग्रवाल, चेतन पारिक सर हमारे करा रहे हैं, उसको भी आप ध्यान से देखिए। एक एक चैप्टर, एक एक क्वेश्चन आराम से करिए। बहुत सारे फॉलोअर्स हैं उनके, मैंने देख रहा हूं। मैं ही एक किताब और करवा रहा हूं। इंग्लिश का लेवल अगर आपको लगता है यार ये बहुत भारी लेवल है कंपटीशन से, अभी मेरे को बेसिक तो समझ आ जाए, दोस्तों essential English grammar by Raymond Murphy बिल्कुल मिस मत करिए, बहुत प्यारी किताब है और बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट किताब है। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको सीधा यहां पे। Before a person not known to the speaker, H number कह रहा है एक ऐसा पर्सन जो नोन नहीं है। अब यहां पे मेरी भाषा क्या कहती है, कभी-कभी ऐसा होता है हमारे साथ में कि एक इंसान का नाम तो जानते हैं हम, लेकिन इंसान को पहचानते नहीं है। ऐसा कब होगा? अब आप सोच रहे हैं कि नरेंद्र मोदी का नाम तो जानते हैं और पहचानते नहीं। आप तो नरेंद्र मोदी के जानते भी हैं, आप तो उनको पहचानते ही हैं, वो आपको नहीं पहचाने वो अलग बात है, लेकिन आप तो उनको पहचानते हैं ना। मैं उनकी बात तो कर ही नहीं रहा हूं। अब मेरी बात को बहुत गौर से, बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे से, बहुत सलीके से समझिएगा। मैं ये कहना चाह रहा हूं बहुत सिंपल भाषा में कि ऐसा भी कभी-कभी होता है जब किसी इंसान का नाम तो जानते हैं हम, लेकिन इंसान को नहीं पहचानते। कैसे? आप घर पे बैठे हैं संडे को, फोन आया मोबाइल पे या लैंडलाइन पे और आपने उठाया, बोला, वहां से बोला यार मैं कमल किशोर बोल रहा हूं, तुम्हारे पापा से बात कराओ। आप तो जानते ही नहीं कमल किशोर कौन है यार। आप उस पर्सन का नाम जानते हो कमल किशोर है, लेकिन इंसान को नहीं जानते ना। आप क्या कहेंगे, पापा किसी कमल किशोर जी का फोन है, किसी जहां हम ये कहना चाह रहे हैं some mister Gupta, I don't know कौन है, उसको अ मिस्टर गुप्ता भी कह सकते हैं। सम मिसेस शर्मा को अ मिसेस शर्मा, कौन से वाले हैं नहीं पता, नाम ही पता है केवल। ऐसा आया हुआ एग्जाम में क्वेश्चन भी आया हुआ है। आपको ध्यान रखना है दोस्तों बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से, कि किसी नाम के आगे ए लगाया जा सकता है अगर उस पर्सन का नाम जानते हैं, इंसान को नहीं पहचानते। रूल नंबर आई देखिए, before the verbs used as noun. क्या बात है दोस्तों, वर्ब्स का प्रयोग नाउन के रूप में हमने देखा था ये कई बार, तब हम लगाते हैं। जैसे फॉर अ स्विम, यहां पे स्विम एज अ नाउन है बॉस, स्विम करने जा रहा हूं, वो उस प्रक्रिया को कहेंगे फॉर अ स्विम। और बहुत ही कॉमनली आपने सुना है for a walk, I am going for a walk, नहीं सुना? I am going for a morning walk. Walk as a noun है, एडजेक्टिव नहीं है। For a visit, he paid me a visit, he paid me a visit, याद कर लो आप। तो अ विजिट क्यों आया? Let's have a talk, for a talk, आपने सुना होगा लेट्स हैव अ टॉक, बातचीत कर लें। बातचीत को भी टॉक कहते हैं और बात करने को भी टॉक कहते हैं, बोलने को भी टॉक कहते हैं। Let's go for a drive, let's go for a long drive, सुना होगा। हैव अ टेस्ट, चलो इसका टेस्ट लेके देखो। हैव अ पेन, जरा दर्द लेके भी तो देखो यार। Have a mind, for a rest. तो ये हमने देखा जब नाउन का नाउन के रूप में वर्ब का प्रयोग किया गया तब हमने ए लगाया। तो आपको ये ध्यान होना चाहिए दोस्तों, केवल और केवल नाउन के ही प्रयोग में लेते हैं हम, नाउन से पहले ही आर्टिकल आएगा और कभी नहीं आ सकता है। बिफोर सर्टेन फ्रेजेस, कुछ कुछ फ्रेजेस से पहले आता है। कब आता है? इन अ हरी, आपने सुना बहुत जल्दी में भाई। टेक अ लाइकिंग, थोड़ा लाइकिंग कर लो। टेक अ फैंसी, थोड़ा खुश हो लो। टेल अ लाई, झूठ बोल लो। अ पिटी, पिटी का मतलब होता है दया करना, what a pity. Feel a shame, थोड़ा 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 शर्म कर लो मेरे भाई। मेक अ नॉइस, आवाज कर लो। तो आप इन पर्टिकुलर, ये तो याद ही करना है, ये सारे फ्रेजेस कॉपी में लिख दो आप, ये एज इट इज एग्जाम में आएंगे यूं का यूं छप के, इनमें आपको आर्टिकल का प्रयोग करना है। आगे देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्या रूल्स कह रहे हैं हमारे। चलिए यहां हम कह रहे हैं बिफोर वर्ड्स डिनोटिंग नंबर, ध्यान रखना ऐसे कुछ वर्ड्स जो नंबर को डिनोट करते हैं, अ हंड्रेड यानी एक सौ, अ मिलियन यानी एक दस लाख का, अ डजन, ऐसे कुछ नंबर्स, ऐसे कुछ वर्ड्स जो नंबर हैं, दर्जन यानी बारह, एक दर्जन।
एक मिलियन, एक मिलियन का मतलब एक का तो ए हो गया ना, ए का प्रयोग वहां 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 हो सकता है। नंबर की अगर मैं बात करूं तो दोनों की वैल्यू वन है, ओ एन ई वन। क्या ये बात समझ आ रही है? चलिए आगे बढ़े हम। Question number, rule number L पे देखते हैं हम लोग, एल क्या कह रहा है। Before the adjectives little and few to give the sense of some. आपने लिटिल और फ्यू से पहले अगर ए लगा दिया तो उसका मीनिंग हो जाता है सम। ध्यान से देखिएगा, अ लिटिल यानी कि सम हो गया, अ फ्यू यानी कि सम हो गया। लिटिल क्वांटिटी के अंदर यानी अनकाउंटेबल के लिए आएगा, फ्यू काउंटेबल में आएगा क्योंकि नंबर दे रखा है आपको। ये ध्यान रखना जो मैंने लिखा है, वापस देखिएगा। अ लिटिल आएगा सम के लिए जब क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, अनकाउंटेबल है, क्वांटिटी अनकाउंटेबल है। Milk, a little milk, milk को काउंट नहीं कर सकते ना आप, अ लिटिल मिल्क। नंबर की बात हो जाए तो बॉस अ फ्यू लगाएंगे, अ फ्यू स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स को काउंट कर सकते हैं हम। यहां देखिए, I have a little money to buy a house, मतलब हार्डली एनी है, वो बात समझ आ गई। लेकिन यहां देखेंगे आप difference, I have little money, जब इसने लिटिल लगाया आर्ट, इससे पहले ए नहीं है ना, ध्यान देखा, तो हार्डली एनी यानी न के बराबर है। लिटिल से पहले अगर ए नहीं आया, न के बराबर, मैं बार बार बोल रहा हूं, न के बराबर है ही नहीं, न के बराबर है। लेकिन अगर अ आया, please give me a little, अरे भैया कुछ तो दे दो पॉजिटिव। अ लिटिल लगाते ही चीजें पॉजिटिव में बदल जाती हैं, अ नहीं लगाते तो नेगेटिव रहती है। हार्डली एनी है ही नहीं भैया, न के बराबर है। ही हैज स्पेंट, उसने खर्च किए हैं, the little money that he had, some but all. Some but all का मतलब क्या है? जो भी उसके पास थे, जो भी जितने भी थे, छोटे से थे, कम ही थे, लेकिन सारे दे दिए भाई, सारे ही दे दिए, ऐसा ये कहना चाह रहा है। देयर आर फ्यू बॉयज, न के बराबर, ध्यान से देखिएगा ये सारे एग्जाम्पल दोस्तों, little, a little, the little का है। Few boys in the class, आज तो है ही नहीं भाई, न के बराबर ही है। क्यों? फ्यू से पहले आर्टिकल नहीं लगाया गया है। I met a few students, कुछ स्टूडेंट से मैं मिला, इन द यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में मिला। द फ्यू स्टूडेंट्स, जो भी कुछ थे, देखो यहां तो मैं मिला था, पॉजिटिव थे, कुछ तो लोग थे जो मिले मेरे को। द फ्यू स्टूडेंट्स, वो वाले जो कुछ आए थे, जो कुछ ही थे, जो कम ही थे, that were in the class were sitting idle, जो भी थोड़े से बैठे थे, सारे के सारे फ्री बैठे थे, ठाले बैठे थे, कुछ नहीं कर रहे थे। तो यहां पे क्या आया? सम बट ऑल, थोड़े से, लेकिन आप कंप्लीट की बात कर रहे हो। आखिरी नियम देखते हैं आज का दोस्तों, there is no plural of a और एन। ये याद रखना दोस्तों, ए और एन का कोई प्लूरल नहीं है, सम और any is equivalent of plural.
ए और एन का प्लूरल नहीं है, लेकिन सम और एनी का होता है, वो बराबर ही है। जैसे अ हॉर्स एन ऑरेंज, इसका कोई प्लूरल नहीं है। Some oranges, any oranges, any horses, some और हॉर्सेस, यानी सम और एनी में प्लूरल सिंगुलर हो सकता है, लेकिन ए और एन तो हमेशा सिंगुलर रहेंगे, इनका कोई प्लूरल नहीं है। तो यहां हमने ए और एन जो कि हमारे इनडेफिनेट आर्टिकल थे उनके बारे में थोड़ी इन डेप्थ पढ़ाई करी। यहां पे दोस्तों ये वाला जो पोर्शन है लिटिल अ लिटिल का, इसको बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान से ध्यान दीजिएगा। अलग से एक मेरा वीडियो बना हुआ है करीब लास्ट ईयर का, एक और साल पहले का, जिसमें बहुत अच्छे से few a few the few, little a little the little समझा रखा है। जरूर उसे देखिए आराम से, अच्छे से तैयारी करिए, चैनल के साथ हमारे बने रहिए जिसका नाम है Digital Tyari। Stay focused, stay connected. और हाँ दोस्तों, Telegram चैनल मैंने पहले भी बताया आपको, फिर बताना चाहूंगा, जरूर ज्वाइन करिए। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.